कहानी या इसके कोई भी चरित्र, स्थान, आदी या किसी भी जीवित या मिर्त व्यक्ति से कोई भी समानता पूरी तरह से संयोग होगी, या फिल्म किसी भी तरह से अगोरी प्रथाओं, मनोगत, अंध विश्वास, काले जादू, भूत भगाने, जादू टोना और किसी भी अन्य सामाजिक बुरी प्रथाओं को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से बढ़ावा देने का इरादन नहीं रखती है. अम्मा अम्मा दम्यंती, सबकी रक्षा ये करदी, ममता की मूरत है करुणा का सागर, बेबस की करदे पूरी हर जरूरत, ज्याएगी रक्षक बनके रिष्टे नाते भूले दम्यंती. बच्चे सामन है जिसका ऐसी बेटी है ये दम्यंती. विकी, ओच्चा बेटा. गुड़ मॉर्निंग मम्मा, गुड़ मॉर्निंग मेरा बच्चा, चलो कॉफी पीकर जल्दी से नहा कर बाहर आजाओ, जब तक तु आएगा तब तक में नाश्ता तयार कर लूँगी, ठीक है कॉफी पीकर फिर से सोव मत जाना हूँ, चलो उटजा, मा, कितनी देर इस इंसान की फोटो घर में नहीं होनी चाहिए, पहले इसकी फोटो घर से बाहर फेको, मैंने इसके नाम को अपने दिल से निकाल दिया है, ठीक है विक्की, मैं इस फोटो को हटा दूँगी, चल नाश्ता कर ले, काम पर जाते हुए ऐसे गुस्ता नहीं करते, चल बैठ, अरे, जब देखो तब गुस्ता नाक पर चड़ा रहता है, यह ले, नाश्ता कर ले, यह, अराम से खाना, इतने भी क्या चल दिया तुझे, चल पानी पी, विक्की, मुझे तुझसे बहुत ज़रूरी बात करनी है, बेटा, एक बर मेरी बात सुन ले प्लीज, प्लीज, मा नाते वक्क मेरे कान में साबुन चला गया था, उसे निकालने कभी टाइम नहीं है मेरे पास, तुम्हारी बात सुनने का ताइम कहां से निकालो मा, विक्की, बहुत ज़रूरी बात करनी है मुझे, मेरे लिए तेरे पास कभी टाइम ही नहीं होता, मेरे लिए तेरे पास तो सो जाएगा, सब जानती हु मैं अरे माम, शाम को में घर जल्दी आजाओंगा ओके बाइ माम, चलता हु विकी, नाश्ता तो कर ले बेटा ये प्रोजेक्ट तो मेरा ये वो कैसे? बॉंबे गया था, डिल फिक्स्केम इस बार का रियालिटी शो कॉंसर्ट पता है किसका सिलेक्ट हुआ है विक्राम, प्लीज गिविम अ बिग हैंड विक्राम, प्लीज कम हीर थांक यू सर्ट ओके गाइस, इस रियालिटी शो का प्लान बहुत यूनिक तरीके से डिजाइन किया गया है आज तक एसा रियालिटी शो किसी ने बनाया नहीं होगा अगर प्लान के मुताबिक चलेंगे, तो नंबर वन टी आर्पी होगी हमारे शो की वन सेकंड ओके, इस रियालिटी शो वन सेकंड गाइस हलो क्या का पेशंट आपकी क्या लगती है अगर अपनी मागो बचाना चाते हो तो ऑप्रेशं करा लो कितना खर्चावगा रॉक्तर यही कुछ 45 to 50 lakhs क्या कहाँ पे 50 lakhs मैकसिमम 15 दिन का अंदर-अंदर अप्रेशं तो ुकरना पड़ेगा वर्ना तुम्हारी मागो बचाना मुश्किल हो जाएगा भाई पैसो के लिए कहीं कोशिश की क्या तुम्हारी मा जब तुम्हारे बाप के साथ भागी थी उसी दिन हमारे लिए मर गी थी 15 दिन बाद मरती है तो भी मर जाए है तुस उसका ओफिस में मत लेकर आओ मेरे ऑफिस में टीफी लेकर आओ तुम घर से प्राप्लेफ नहीं समझे तेरे बाप ने मुझसे कर्जा लिया था उसे चुकाने के बाद मुझसे मांगना सुन लिया ना अब टाइम वेस्ट मत का चल निकल भाई भगवान है ना कुछ तो करेंगे अभी मा के पास चलते है ना चल भाई मा को होश आ रहा है कुछ नहीं हुआ मा ज्यादा काम करके बस थोड़ी थकान हो कई है थोड़े बेडरेस्ट से आप बिल्कुल ठीक हो जाएंगी डॉक्तर ने कहा है बुद्धु कहीं का तुझे पता है ना तेरी मा तेरा जूट पकड़ लेती है मत रो बीदा नर्स में मुझे सब कुछ बता दिया है तुम्हारे पती ने कैसी परेशानी मिला के खड़ा कर दिया है ट्रीटमेंट तक के पैसे नहीं है अगर आज वो सिंदा होते है ना तो कला घोट के मार देता मैं उसे विकी यह सब क्या बकवास कर रहा है अपने बाप करजा लिया है बोल बोल कर उन्हें गाल ही देता है ना कभी मुझसे पूछा तुने कि उन्होंने क्यों लिया था कितनी बार बताना चाहा पर तेरे पास तो फुरसत ही नहीं है ना सुनने के लिए आज मेरी बात सुने का जैसा तुझे लगता है शौक पूरे करने या आया हमारी जब तू बड़ा हो जाएका तो हायर स्टडीज के लिए विदेश का भी प्लैन किया था उन्होंने अपनी सारी जमीन गहने बेच दिये उसके बाद उन्होंने जहां से भी हो सके कर्जा लेकर उस प्रॉपर्टी को खरीद लिया लेकिन हमारी फूटी किसमत उस प्रॉ अगमत्या कर ली बेटा ये प्रॉपर्टी है कहा मा तेवापुरा अरे भाई कितना दूर है ये बंगला रस्ता खतमी नहीं हो रहा अरे रुक वो आंटी से पुछले सब्सी बेचने वाली अंटी को यहां का रास्ता पता होगा पूछले अंटी ये राज बंगला जाने का पता नहीं कैसे लोगों से सुब्र सुब्र पाला पर गया आजए चले जाओ अरे भाई ये साइकल वाले से पूछते ये राज बंगला जाने का रास्ता कौन सा है अरे पौपरे राज बंगला लगता है तुम लोग्या मर्द आयो बढ़ेगा ये क्या चक्क्र है भाई इस वो कोई बंगला नहीं है, वो जगा शापित है, जहरीले सांपों की गुफा है, रेत पिशाचो का घर है वो, अगर वहाँ कोई भी जाएगा, तो वहाँ के गिद उसे नोच नोच कर खा जाएंगे, उस बंगले में जाने का मतलब है, सीधे समशान की और जाना, वैसे तुम मैं उस बंगले में जाना क्यों चाहते हूं, अरे भाई साब, वो बंगला इसका है, क्या, इसका है, अरे मतलब इसके बाबा का, रमन्ना के बेटे हो तुम, मत जाओ बेटा उस बंगले की तरफ, वापस चले जाओ, मैं वो बंगला देख करी रहूंगा, अरे भाई, इस बंगले को देख कर और लोगों की बाते सुनकर मुझे डर लग रहा है, अगर उस चाहे वाले की बाते सच हुई तो, शायद उसने जो भी कहा, वो सब सच है, और वो कैसे, अपना बैग खोल ज़रा, ये बैग, ये क्या है, ये नेगटिव एनरजी डिड़ करने का मीटर है, यहाँ भूत है कि नहीं, इस समय पता चल जाएगा, ये था कहा, चैनल में पड़ा था, चेक करने के लिए मैं साथ ले आए, तेरे बाबा को इतनी दूर आकर ये बंगला खरीदने की क्या ज़रूरत थी, ये तो बिल्कुल पुरानी पिच्छों के भूत बंगले जैसा लग रहा है, फूत आ गया तो, ये तु चुप करने यार, पता नहीं कितने सालों से ऐसे ही पड़ा हुआ है, तो साफ करने में ही दो साल लग जाएंगे, अरे समभल कर भाई, विके, तु जुप रहा है न, मेरे पीछे से कोई गुजरा भाई, हम दोनों ही तर्वाजा खोल के अंदर आये न, और कौन हो सकता है तेरा वह में है सब कुछ नहीं भाई मेरे पास, जरा समल कर चलना, बेखन पीछाल बाई जरा है को टीयात है विखने वह पा कुछ वाई डे चैटे चैज जली कोई आप अरे नहीं आप आप यहां सच में भूत है जब तुझे पता यहां पर भूत है तो यह क्यों खड़े चले यहां से रुख जा वह भूत इस दर्वाजे से बाहर नहीं आ सकता तेरा दिमाग खराब हो गया क्या यह देख किसी ने इसे बांद के रखा है अगर वह भूत यहां बाहर होता ना तो हम सी दोरों में से कोई जिन्दा नहीं बचता प्लीज यहांसे चलना यार है यह क्या बंगला देखने कहते तुम लोग तो लगता है दर्के बंगले के बारती पाहरे बागा है अरे ऐसी कोई बात नहीं है यहां कोई है जो बंगला गिर्वी रखकर कोई खर्जा नहीं देगा इसका मतलब हमारे पास और कोई रास्ता नहीं है एक रास्ता है यहां से करीब 20 किलो मिटर दूरी पर सोमापूर नाम की जगा है मैंने सुना है वहां विदेशी लोग आये हैं और वो कैसा भी बंगला हो यह जमीन खरीद लेते हैं तुम लोग उहां जाओ और एक बार उनसे बात करकर देखो भाई साब उनका नंबर मिल सकता है क्या हां देता हूँ हंडेट परसेंट क्लेरे सर विकन प्रसीड़ थैंक यू ओक्यू और यहां केसे आया है यह बंगला सेल के लिया है इस बंगले में सर वाट नॉंसेंस पागलो जैसी बातें क्यों कर रहे हूँ यह तो दमियंथि का नाम लेते ही सारे बल प्रश्ट गए कैसी बातें कर रहे हो रहे हैं तो यहां लोग चान पर घर बनाने के सपने देख रहे हैं और तुम अभी तक भूतों के जमाने में उस बंगले में हमें तो कोई भूत भूत मिला नहीं सर मेरे बंगले को कम रेट पर निकालने के लिए मार्किट में ये बस फैला ही वह अफवा है सर उस बंगले के बारे माप नहीं जानते सर इनसे कहिए कि वहाँ पर एक दिन रहकर दिखाएंगे एए सिर्फ एक ही दिन क्यों पूरा हफता रहकर दिखाएंगे जैसा कि इसने कहा तुम लोग अगर उस बंगले में एक हफता रहोगे तो ऐसे लोगों का मूँ बंद हो जाएगा नेक्स्ट वीक फूल सेटिमेंट के बाथ रेजिस्ट्रेशन फॉर्मालिटीज पूरी कर लेते हैं क्या कहते हो एए वहाँ पर पालतु मैं मूँ फाड़ने के क्या जरूरत थी और एक दिन के लिए बोला था न उसने तुने एक हफते के लिए क्यों बोल दिया भाई कॉन्फिडेंटली बोलूँगा तो लगा वो लोग मान जाएंगे मुझे क्या पता था कि वो सीरेस होकर रहने के लिए बोल देंगे हलो हाँ काविया भाई क्या हो गया भाई प्रोजेक्ट चला गया अपने हाथ से नहीं सच में गया क्या सच में भाई मेरी मां बीमार है और मैं कॉंसेंट्रेट नहीं कर पाऊंगा ऐसा कहकर यह रियालिटी शो उन्होंने किशोर को दे दिया कि अब क्या करेंगे अपनी टेंशन खतम नहीं हो रही और यह पौन करके परेशान कर रहे हैं हलो हाँ मैं बताता हूं बताता हूं बोला ना हम यह हो गया रियालिटी शो के लिए पैसे देने वाले कॉल कर रहे हैं और अडिशन के लिए पूछ रहे हैं कब और कहा है और इन लोगों को वापस करने के लिए तो खुद हमारे पास पैसे नहीं है और अभी तू नहीं कहा कि रियालिटी शो का पूरा प्रोजेक्ट गया हाथ से अगर इसके बारे में लोगों को पता चलाना तो अपने चैनल में हम दोनों का एपिस बुला चल गंटी बजा गंटी का है पहल है ना बहल ले तो आपका स्वागत है आप सभी का वेलकम इस रियालिटी शो का नाम है डीडी बॉस मतलब डेरिंग विड डेविल बॉस करनाटक के टेलिवीजन के इतिहास में इस तरह का शो फर्स टाइम होने वाला है आपको रह वो होगा विनर और उसे 10 लाक रुपे का इनाम भी मिलेगा आप सभी को 20-20 पॉइंट्स दिये जाएंगे जो कंटेस्टेंट डरेगा उनका एक एक पॉइंट कम होता जाएगा और जिसके पॉइंट्स खत्म हो जाएंगे वो डायरेट एलिमिनेट हो जाएगा लेकिन आपके आप लोग जितना चाहे उतना खा क्हा सकते हैं जबताज कर इस घर में जगा जगा पर कैमरा लगे आप tätä किसी को कैसी भी प्राबलम हो our बात कर सकते हैं ये शोन पर निया जिनमें है और जिनमें हिम्मत है वो अपने अपने मोबाइल को स्ट्रे में रखेंगे वाहर गाड़ी रेडी खड़ी है उसमें बैठ जाहिए चले लाड़ा बाई आरामसे कि इसको हॉली ताने है तरू किने बड़े होंगे अब तो घड़ी घड़ी मेरे पीछे क्यों आ जाता है अरे ओ चुभेश्वर चुबना बंद करना डीडी बॉस के सभी सदस्यों का डीडी बॉस के घर में अर्दिक स्वागत किया जाता है इन साथ दिनों के सफर में हर रोज आप में से किसी एक को कप्तान बनने का मौका दि दिवार के अंदर से दरवाजे के पीछे से जमीन के नीचे से भूत कहीं से भी हमला कर सकते हैं भूतों का सामना करने के लिए आप लोग तयार है अर्यार है यार यह लोग तो उल्टा खुश हो रहे हैं इन में से किसी को डरी नहीं है यह लोग भूत बंगले में आए अपने ससुराल में आराम करने आए हैं जब हम इस शो के लिए आडिशन कर रहे थे तब याद है क्या हुआ था अरे भाई इस शो का विनर बनेगा अगर मैं हारा ना तो फिर तू देखना ए सुनतो तेरी जीत के लिए तीन सीक्रेट बताऊंगा सीक्रेट नमबर वान आडिशन में बताया जाएगा कि तुम्हें बहुत बंगले लेकर जाएंगा यगेन नहीं करना वो तो हमारे चैनल वालों का सेट है हां सीक्रेट नमब के सीक्रेट ना मैंने और किसी को नहीं कहा सिर्फ तुझे ही बताया है मतलब तू भी किसी को नहीं कह सकता ठीक है है झाया यह क्या वेवकुफी कर दी तुने यार पैसों के लिए किसी की जिन्दगी से खेलेगा अगर इन में से किसी को कुछ हो गया तो कौन जबाब देगा इसका मैं अभी सब को सच बता दे तो वापस दे वापस दे चोड़ दे तेरा दिमाग खराब है क्या तेरा ना सिर्फ शरी को कुछ कर दिया तो कौन जबाब देगा तूने मुझसे कहा था ना वो दर्वाजे में कैदर भूद भार नहीं आ सकता अब तू खुद ही डिसाइड कर सच बताना ना तुझे ले बता जो करना अब तूहीं कर टीडी बॉस में आज के दिन की कैप्टेंसी के लिए मिस्टर गॉड़ा को सेलेक किया जाता है तो आज के दिन का टास्क है अपने पूरे घर की चका चक सफाई करना मुझे तो लगा था ये खाने का इंतिजाम है लेकन ये तो मेरे पीने का इंतिजाम है मैं तो इसी के साथ रुकूंगा एक मिनिट रुकिये ना क्या है गुरुजी मैं आपके साथ रहूंगा और किसी के साथ नी रहूंगा वो तो ठीक है लेकिन टम्स एं कंडिशन सप्ला इसा क्या, कंडिशन नमबर वन, इस घर में चाहे कोई कुछ भी क्यो न बोले, मुझे छोड़कर नहीं जाएगा, रुग जा, में कंडिशन तो सुन ले, कंडिशन नमबर टू, रोज रात को मुझे नाइन्टी एमल से जादा मत पीने देना, इतना ही ना, इतना ही ना, इतन पापरे, कितनी दूर है, काने की प्लेट अगर साफ ना हो तो भी चलता है, लेकिन पेट साफ करने की जगा एकदम क्लीन होनी चाहिए, ब्रश काहरे, प्लेट क्या, स्पेशल पेक्ट क्या अरे इस नीन का क्या करूं मैं अहां यह तो ठंडा है पावान अब क्या हो गया गुरुजी यह बड़तन गरम हो रहा है लेकिन डूद गरम नहीं हो रहा है सच में हां देखो तो जरह गुरुजी आप मुझे डड़ाना चाहते हो ना ताकि मेरे पॉइंट्स आप हडब सको है ना वो क्यों क्या गुरुजी स्टोव वान ही नी करोगे तो गरम कैसे होगा स्टोव मैंने खुद आन किया था मुझे अच्छे से याद है हां बॉल मेरे गुंग्राले ये कहां से हां मस्ट टी शर्ड यहां मेरा पैंट बॉल गई कहां यहीं तो रखी थी हीरो कौन मैं और कौन दूबारा के ना अरे आज कल के टाइम में हीरो कैसा भी चलता है लेकिन कहां ही अच्छी होने ची लेकिन तू बहुत टेलेंटेट दिखता है चोटा साइम्पल दिखाएगा पिचाना हां बहुत बड़ा एक्टर है ना चल शुरू कर शुरू कर ना तूने मुझे क्यू मारा तूने मुझे चुआ चुआ ले नहीं चुआ रास्कल शुएगा तूने मुझे मारा तूने मुझे मारा तू मुझे चुआ अप चुके दिखाना आच्छू रास्कल शुएगा मुझे ऐसे कट लेना चाहिए हवान मेरी शर्त याद है ना कुरोजे मुझे शरत और शर्बत दोनों ही अच्छे से याद है 90 ml से जादा तूम्हें पीने नहीं देना इतना इना इना ना इना ना आइन्टी आपका बटली मेरा चलो चेर्स करो लगता है जबान लेमिनेट करानी पड़ेगी वो क्यों एक नाइन्टी अंदर जाते ही मन करता है कि बस पीता ही चला यह पावन एक नाइन्टी और देना मैं आपकी बात नहीं सुनुगा गुरुजी नाइन्टी एमल से एक बून जादा नहीं मिलेगी और मैं गुरु का सच्छा भक्ति साबाश चेले नोनाचारे के क्लव विज जैसर शिष्षे तू पर तेरा अंग उठा नहीं मांगो ए सच्छा चेला है तू वो तुमें तेरा टेस्ट ले रहा था और तू उसमें पास हो गया तूने मेरा दिल जित लिया तेस्ट में पास होने का इनाम है ना मैं तो टेंश यहां कौन सरुज है अपने आगेशी को छुपा रखा है ना सरोजा कौने बताओ ना सरोजा कौने तू साले मैं हूँ गुरुजी आपका चेला पावन है कौन गुरु कौन चेला नाइन ट्यमल से जाधा पिलाभिया तू लगता पगला या मुझे सरोजा समझ रहा है अभ अरे भाई इन नमूनों को अगर हम लोग रियल रियालिटी शो में अगर भेज देते ना तो हमारी बची कुछी इज़त का भी हेराम हो जाता अच्छा हुआ कि मैं वहां नहीं था वरना तो ये पीपा के कभी मुझे सरोजा समझ लेता करके मुझे को चुमा चले गए चले अरे विकी लगता है भूत ने इसे अपने बश्च में कर लिया इससे पहले की कुछ गला तो हमें इसे बचाना होगा चल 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 कि अगर देख खुदी देख ले इसे किसी भूत उतने वर्ष में नहीं किया है इसे नीद में चलने की आदत है तो यह पिंकी यह बंदरों की तरह क्यों एक्टिंग कर रही है तु आँए मेरा घर है तुम यहां से निकल जाँ यह घर तेरा है इत्तु से तु है और यह घर तेरा है तेरी माने से खाया क्या कहा है वो बोला अपनी मा को कहा है वो बोला अपनी मा को तो तु तब से वहां चुपकर बैठी है सरोजा क्या कर रही तू अलमारी में बैठके कोक्रोज मार रही है क्या बाहर निकल यह चैनल ले इस जूनियर आटिस्ट को अभी क्यों भेज़ दिया अरे और तु आती है कि मैं वहां हूँ आरियो जी है थे बगवाल ही कैसी मुसीबत कले बढ़ गई है इधर आट तुझे बढ़ाता हूँ है इस बच्ची को तुने क्या सिखा है यह मेरा ऐसा बोल रही है हां मेरा कलर देख और उसका कलर देख यह तरी ना जाया जोलाद है भूला बुला अपने बाप को आज फैसला हो कर रहेगा बुला अपने बाप को अरे मैं यहां तो वह कैसे आएंगे यह सब पखवाद मैंने जानता चल बुला अरे वो तो मुस्ते जगडा करके जाने कहां चले गए उसकी बेटी का पती हां बैठा है और उस बुड़े को जरा सी क प्रुज़न था कि मेरी कमाई आखिर जाहा रही है लेकिन आज मुझे पता चला क्या समझाया जी रात में इतना मेकप लगा के घूम रही है तुम यहां से निकल जाओ यह सब क्या है हो मेरा करने की जगा मेरा चिला रही है तू यह मेरा घर है तूम यहां से निकल जाओ यह मेरा घर है करके चिलागी तो मैं डर जाओंगा क्या मैं तेरा बाप हूँ अब मैं चिलाओंगा यह मेरा घर हूँ रहा हूँ अधिया मेरा पेट में दर्द हो रहा है रहे इसलिए मुझे कम खाना चाहिए इस बावर्ची को कितनी बार काई पर देता ही नहीं है अब क्या करूं नहीं जाओंगो तो गरपड हो जाएगी अरे माँ कौन है तू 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 भी मेरी तरह बात्रून जाना है क्या तेरा हो गया ना चला भाड़ मुझे जा मेरी आजा यह मेरा घर है तुम यहां से चले जाओ यह बात्रू निकल यहां से बहार निकल यह मेरा घर है तुम यहां से चले जब जाओ इतनी जूर से मचला यार मुझे बहुत जूर की लगिया है देख मुझे अभी कि अभी जाने दे नहीं जाने देगी तो इसके बाद जो होगा उसकी वज़ा तू होगी मैं वैसे परिशान हूं उपर से यह आ गई यह मेरा घर है तुम यहां से निकल जाओ यह मेरा घर है तुम यहां से निकल जाओ यह मेरा घर है तुम यहां से निकल जाओ कमला नहीं कमला नहीं नहीं मुझे छोड़ दे कमला नहीं कमला नहीं कमला मुझे लगा मेरी पुरानी प्रेमिका कमला यहां है लेकिन तू तो एक बच्ची है ये मेरा घर है तुम यहांसे निकल जाओ बालिका ये डायलोग मारने के लिए तुने मेरे जैसे एक शेर को जगाया ये मेरा घर है तुम यहांसे निकल जाओ मैं ये भालतू बाते नहीं सुनूगा अगर तेरी जगह यहां कोई और होता तो मैं असे उठा कर फेग देता और क्योंकि तुछ से लड़ना मेरे उसूलों की हिलाफ है और मैं इसलिए गुस्सा नहीं हूं कि तुने मुझे नीन से जगा दिया पर इसलिए गुस्सा हो कि अच्छा अगर तुझे टाइम मिले ड्रामा जूनियर जाता है वो देखना बहुत बढ़ी है प्रोग्राम तुझे पता है तुछ में कितना टालेंट है यह मेरा घर है तुम यहां से चले जाओ ओ यह भूत का कैरेक्टर ना बड़ा इंपोर्टन्ट होता है और उस निभा हो अपनी अखहा खोलो हूँ कर गठते हैं और जोर जोर से सासलो है दानकों डालोग अब डालोग बोलो मैं अब अग tutorial जोकुत सबसेंस यह मेरा घर है तुम यहां से चले जा गये ना और मुझे को मुझे देखों अब उबजे तकर उस बड़ी आंखों से यह मेरा घर है, तुम यहां से चाना जा डीडी बॉस आप सभी सदस्यों को थैंक्स कहना चाते हैं और इसी के साथ आज हम तीसरा दिन शुरू करने वाले हैं और इसके लिए डीडी बॉस आप सब को बदाई देते हैं अपनी कैप्टे सीनस अपता पूर वक निभाने के लिए डीडी बॉस रोशन को बदाई देते हैं और अज के दिन का टास्क है अनताक्षरी टास्क जो की बहुत खास है मैं पहली हीबार कैप्टै बराऊ है अरे यह तो खाटी काति है रोने लगया डिडी बॉस, थैंक यू बॉस कभी कोई असान नहीं हुआ डिडी बॉस, जिंदगी में मुझे आस्ता कैसी नहीं बुलाया और आपने मुझे शो में बुलाकर मुझे कैप्टन बना दिया इतनी कुशी इस जिलिए टिडी बस, सभी सदस्यों को एक पार्टी देना चाहता हूं डोफुल बॉतले और चिकन भिजवादो बस, मैं बस भाहर मांग रहा हूं मैं बाहर आकर इंटरणस के साथ वापस कर दूँगा बस, प्लीज या करे यार, देजना पड़ेवा वैसे गलती हमारी है कि हमने बोला कि खाने पीने पर तो कोई पाबंदी नहीं है, तो सुहर की तरहा खाने पीने के लिए सब रेडी बैठे, बिजबाता हूं मैं हेलो फ्रेंड्स, जिंदगी में पहली बार कैप्टन बनने की खुशी में ए छोड़ी सी पाड़ी रखिये मैंने, तो जितना पीना है खुल के पीना, बस खाना मेरे लिए छोड़ देना, ऐलो कैप्टन, पाटी थीक है, हम खाएंगे, पिएंगे, मजे करेंगे, पर एक कंड सब्रसान आ हुआ हम धीना करल के लिए औरेंगर जूस कियों हमेंभी नाइटी चाहिए? तुम प्राइटी हो ए तुम तो लड्किया हो ना, लेडिस हा तो, हम लड्कियां हुआ पी महीं नहीं सकती क्या हम नैशनल पार्टी को Elk गार्टी को ने कर सकते हैं तो, एक वह बस यही देखना बाकी रह गया था यह 2019 है ना हमारा 90 भे बना अज़ा बेख शबश आज तक नजाने कितनी पार्टी किया मैंने लेकिन आज तक लड़कियों के साथ नहीं की वह सुना Guruji इस नहीं तक लड़कियों के साथ नहीं किया यह पार्टी है इन लड़कियों को तो देखना ही बहुत है तर यह भी पिर शादी तो इन बाहने वाले दो लड़कियों को पिदेए यह है ठड़ड़नों के साथ यह और का यह जो DC यह तरे ह्लाह के लिए नहीं का प्लाम साथ मेरे लिए है अभे ओई तुखाले भाई ते तो अरे देगा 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 अराम से बैच जा सब को देगा बैच पीओ पीओ जितना पीड़ा है और तुम्हें गुरुजी मैं आपको और नहीं दूंगा लड़कियों को ना ऐसे पीते देखकर किसी लाइब बैंड जा फील लगी नहीं रहा किया में भूत बंगले में मैं भी महां जाओं क्या अभे बेवकूफ एक तो मैं पहले से ये सोच सोच कर परेशाना कर दे और तुझे पाठी करने की पड़िये तेरे पास तो हमेशा कोई बहाना रेडी रहता है बोरिंग आदमी साला मैं तो यहीं से अज सब्सक्राइब होगी अगल चोड़ों एक चोड़ों से अज़ा होगी सुटी सासुमा ओई लहराती वंचना तू अपनी बहन के साल भूम रही है पूरी फ्राइब फेमिली मुझे अमारने आई ए ना I don't care I am single army come on I say यह मेरे से बंद नहीं रहा है जड़ा एक पर ठीक से बालू फिर तुल्लों को बता तो है प्राइब कोनू मैं अरे मेरा हतियार मुड़ गया हतियार चेंग अरे बावर्ची ने कर्ची बदल के मिर्ची कूटने वाला डंडा मंगा लिया अरे चुपके सारे ए फ्रॉड अपनी फ्रोकर काले ससूर गंजे साले साब सरोजा सुष्मा तुम सब एक एक करके आओगे यह सब एक साथ आओगे डिसाइड करो तुभारे सर के टुक्ड़े करके मैं कुट्टो को खिला दूंगा में चोटी बच्ची पर हाफिक नी उठाओँगा यही सोचका तेरी माँ ने तुझे आ भेजा है तुम यहां से चले जाया जेरी माँ ने तुझे यह भी शिखा दिया वह मुझे इस घर-बहर पेकर उस बांजीत को या लाना चाहती आफ सिजह। हुआ है तो हुआ है तब ने छुटे रहा हुआ अच्छा वा कि तू जामने नहीं वरना तू भी जाता यह बावर्ची मुसल के साथ उपर क्यों जाता जल्दी माइट में अनॉस्मेंट कर अलो वावर्ची तो बंदरवादी की तरफ जाना जल्दी अनॉस करना अरे भाई यह माइक काम नहीं कर रहा है अलो अलो नहीं चल रहा है भाई चाहे जो भी हो जाए हमें उस दर्वासे को खुलने से रोकना होगा चल्दी चल्द अलो अरो सुरख-जय मैंसर稜 डलो सुरी अल giorno मम्मा, मम्मा, आजाद होगे, तुम आजाद होगे मम्मा, बहार आजो मम्मा, मैंने तुम्हें आजाद करा दिया है मम्मा, इस घर में कुछ लोग आए है, और इन लोगों में बुद्धी सरा भी नहीं है जिसके साथ छलकपट औरन्याय हुआ था, मासूम चरित्रवाली बेबस दमयांती नहीं हूँ मैं, हजारों रूपों के बराबर हूँ मैं, मृत्यू को लेकर चलने वाली नथनी हूँ मैं, मैंने मृत्यू को हराकर विजय हासिल की है, मुझे इस कमरे में कैट कर दिया गया थ मित्यू से पहले रुद्वत तांडव करती हूँ मैं, दम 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 आयांती हूँ मैं, अपने दुश्मनों को ढून कर उनका सर्वन नाश करने आई हूँ मैं मुझे नहीं लगता कि इस शो को लेकर यहां कोई भी सीरियस है, डीडी बॉस ने आप सबको पहले ही बताया था कि उस सीक्रेट रूम के पास कोई नहीं जाएगा, तुमने इस शो का रूल तोड़ा है, और अस पदी एग्रिमेंट हम इसी वक्त तुमें इस शो से डाइरे तु आखेर डाट किसे रहा है, यह रियक्त तो ऐसे कर रहा है, जैसे इसने कुछ किया ही नहीं, यह बावर्ची, यह लोग तुझे ही सुना रहे हैं, सुनले, मुझे क्यों सुनाएंगे, ऐसी तैसी कर दूँगा, मेरा नाम लेकर डाटेंगे तब समझ में आएगा ना, ए इनसान अपनी उम्रे से नहीं हरकतों से बड़ा होता है, और तेरी हरकत है, पूरी सड़क छाप है, सुनो, मैं फिर से कह रहा हूँ, यह लास्ट वार्निंग है, फिर से अगर किसी ने उस सीक्रेट रूम को खोला, तो डायरेट एलिमिनेट हो जाएगा, यह डीडी बॉस क एक तो इन लोगों ने भूत का कमरा खोला है, इसलिए मैंने यह प्लान बनाया, आज के दिन वाइल्ड कार्ट एंट्री के लिए और इस घर का एक सदस्य बढ़ाने के लिए एक विशेश महमान को भेजा जा रहा है, पीडी बॉस इस घर में रहने वाले सभी सदस्यों की कि तरफ से हमारे नए महमान कार्ट स्वागत करते हैं, अरो बाई, ये कोन से गूरु आ गया, क्या आए, कारुक कान सल्वान कां सोचा के ये कोई और नमें आ गया या, ये तो हमाई गॉड का मिल लग लग रहे है, कि्या जिलजी कर जिलाचिक क अर्ए हरेचल अर्प्सकेरत का सी रेसने का मुता है तो तेन चार पांक चैसा साथ अपोगह निकोण ? तू कौन होता है लोफर, काउने, वो भी मैं, तू होता काउने, मुझे से पूछेगा मैं काउने, होई, रात को दस बजे, एक बार अगर मैं टीवी पे आ जाओ तो, सारी आतमाय, ए टीम में कड़े लोग के जैसी कड़ियोकर, मुझे वाँ पर एक तक देखती, अपने कैसे रातमाय मुझे बुला कर मुझे बच्या उ मुझे बच्याओ बोल कर समया, मेरे सामे में लेक्र जाती है, बोत सारी आतमाओ की इस데 दूभ वाइच्छी कराओ, उनका बच्चा पाईदा करा है च्छों क्या कराया है? भाईच्छ, क्छ्छों ऐँ इधाया हूं, एक बार मैं टीवी आगया तो बस टी आरपी आता है चपर भाड किये वातमाओं को मेरे रहने से आनंद आता है आतमाओं का उद्धार करने वाले इस आत्म ब्रह्मना चे वोँ लोग पूच देयों मैं कौन है तुम सब लोगों पई तुम लोगों को मार मार के जमीन पिलिटा के बच्चों का सूसुमे मिक्स करके गटार में फेक दूगा तुम साब को वहीं का मुद बन जाया नमा इने चुड़कोजी के लाग इने जमीन मसाला में यही आते हैं टीवी में सुमी जी माफ कर दो बच्चा समझ के माफ कर दो इंसे गल्ती हो यह चेर लेका जाए अरियो महरी इदर करो अरियो महरी इदर करो अरियो महरी है रम्या एक आइडिया है हां बताना हम दोनों मिलकर दराने वाला खेल खेलते हैं जो पॉइंस मिलेंगे दोनों शेर कर लेंगे हां इस वेरी गुड आइडिया लेट्स दूइट मैं तो रेडी हूँ पहले मैं जाकर डराती हूँ फिर तू आकर डराना कूप सारे पॉइंस मिलेंगे ओके ओके अच्छा तो यह प्लाइन है मैं बदा तूँ पॉइंस चाहिए पॉइंस कैसे लेते हैं वह मैं दिखाती हूँ अब तुम देखती जाओ इस शो की विनर तो अच्छा तो यह बुझे डराएंगी यह मुझे भी जानती नहीं है मैं इन्हे ऐसा डराऊंगा कि इनके सारे पॉइंस मुझे मिल जाएंगे आजा मैं दिखाता हूँ कि आक्टिंग होती क्या है हाँ आजा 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 आई क्या कि उप्रबाद दिया तो यह तुझे दिखाता हूँ रुक है अटिंग थीक है पर मेरे साथ मैं हैंडलिंग क्यों कर दी पता ऐसा करने से वहां नहीं मिलता है समझी तुझ जानती है कि मेरा बाप कौन है यह आंखे किसको दिखा रही है चाल माफी मांग मुझे को तखाई कुनी धे रहा है अध्य जी दीडी बाउस इस इस लड़की को इलिमनेट करो भी मैं हंदी करी मेरे साथ मुझे कुट्टे की तरह मार रही है मुझे नहीं हो रहा है । यह से ले राग्टिग करने बहुत बंगा जिए कि अफीर्ण कर नहीं है अच्टे का नहीं है मुझे मिलसे नहीं होगा मैंने खेलोगा चलो बंठ कर रहे हैं उसे बाह निए पार इंगालो मैं जाना जाता हूं मुझे बाहरी गाल, मैं चला जाओंगा तरवागे डीडी बाग यह अलोग डिस्टब कर रहे है गिरिडाज कोहली इस काली शकल पर बिल्ली का ड्रॉइंग करके टोमैटो सॉस लगा कर डराना चाहता है क्या यह लोग मिलकर मुझे टार्गेट कर रहे हैं क्या रहे इतना मस्त मेकप करके जूलरी पैन के आई है शाबाश अब देख वस्तरों से यहां जूलरी पैनने से शाबाश ही थोड़ी मिलेगी क्या ठब शाहिए अभी तो लोग तुछ से डरेंगे प्यार क्रोध लूब नफरात लालच मोह अब सुन तुझ में कितना दम है यह तुझे मुझे दिखाना होगा कमान इन्वल्व हो जाओ तु मेरी आखो में आखे डालकर मुझे डरा कमान कमान बराबर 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 तेरा एक्स्प्रेशन बिल्कुल बराबर है साल्या मुझे निकलेगा तो टोमाटो सॉस और तुमें निकलेगा तो ब्लेड क्या यह अच्छा है कि यहां से चुपचाब निकल जाए रोशन इससे क्या हो गया? ओ तुम दोनों मिलकर नाटक कर रहे हो क्या? यह सब मुझे पर काम नहीं करेगा मैंने डरूंगा किसी से मेरे पॉइंट्स नहीं चीज़ सकती ऐसे के देख रही है? समझ नहीं आ रहे चल भाग बेवकूफ यहां कुछ ना कुछ तो कर बड़ है भाई हम लोगों ने टास दिया है ना इसलिए यो लोग ऐसा कर रहे हैं चोड़ो मेरा पैर चोड़ो मेरा पैर चोड़ो गुरूजी मुझे आशिरवात की बहुत सरूरत है आयले ले दे रहा हूं गुरूजी आप मुझे अपना शिश्य बना लो मुझे मेरे घर से मुक्ति दिला के अपने साथ रखने की कृपा करो मैं मन लगा के आपकी सेवा करूँगा हाँ बहुत कुशी की बात है यह पिला नाइंटी प्रसाद है प्रसाद है? गुरुजी थैंक्स अरो बोलाना पैर चोड़ दे यार माम मेरे मेरे कोई गलती नहीं मैंनी कुछ ने किया सब इस ने किया मैं मैंनी जाता हू यहाँ थै आज आदा है रुक्या बशे ओम शक्ति मा ओम शक्ति जगत्माता मा आपने इस पापी को साक्षाद दर्शन दिया मा बगवान अर भूत में फाइक ने देखता थू? अलेकतम से काँ गया मेरा शिष्य जगत्त ने अर्ड़ से अर्टा लगाए इस तो तुमने अच्छा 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 धिया जाए नहीं, चाहिए सुन, अगर हम लोगों ने इन्हें ऐसी छोड़ दिया तो बहुत बड़ा अंदर थो जाएगा पहले चल कर इन्हें बचाते हैं तो डिस्टर्बंस दर्वाजा भी अंदर से बंद है, अंदर क्या हो रहा है, कैसे पता करें खोड़ो, खोड़ो, मैं तरना खोड़ूगा खोड़ो, खोड़ो यार, सुन मेरे बात, सुन मैं तेरे पाउं पकड़ता हूँ अगर वा गए ना बेटा, तो एक सेकेंड में तेरा सुसु निकल जाएगा अई यार यह लोग क्या गए यह लोग क्या चल रहा है मैं आत्माओं के सद बात चीत कर रहा हूँ और तुम्हे लोग शोड़ा रहा हूँ मैं बसम कर दूँगा समझे गुरुजी, वहाँ अन आत्माओं को तो आपने समझा दिया यहाँ भी एक आत्माओं उन्हें भी समझाओ देखो ना वू कैसा कर रहे है यही है क्या वो अभी बताता इसे हाँ उसे चोड़ना मत गुरुजी यहाँ चाहिए तुम्हें पाना तुम्हेडी अई इसा क्या कहा दियो मैंनो तो बस तुम्हे यही पूचाता कावनो और तुम्हे मेरे को अई यह खूल मा तुम्हें गुरुजी को समझती क्या है तेरे टुक्ले-टुक्ले कर देंगे गुरुजी आत्माओं से खेलते हैं उन्होंने कितनी आत्माओं की शादी कराके उन्हें अनीमून पर बेजके बच्चे पैदा कराएं हिम्मत है तो उन्हें चूकर दिखा सिर्फ इसना ही नहीं बहुत बड़ी बड़ी आत्माओं इनसे शर्ट लगाकर इनके साथ खेल खेलते हैं हिम्मत है तो दिखा हाथ लगा कर पटा के देगा कुछ नहीं है मैंने किसी भी आत्मासे बात नहीं किया कोई आत्मा मेरे साहित नहीं है वाले देखकर मुझे बोले तुम्ही आत्मा ब्रह्म हो तो मैंने भी अपना मुझे मार पीट के बारे में कुछ नहीं पता मा तीन देन से अपना बच्चों की शकल नहीं देगी मा मुझे जाने दो तुम्हारे पैर पड़ता मा आरे जाने दो नहीं हो मा कि यूची सारे पॉइंट्स दूही लेना चाहती है क्या कि मैरे बात सुना रहे यह ता सच में भूत है यह रियालिटी शो नहीं है यह सच का भूत बंगला है भूत बंगला बाग जाओ बाग जाओ किड के कॉल के बाग जाओ रखो मेरी इजाज़त के बिना यहां से कोई बहार नहीं जा सकता हेई शेरनी से खेरने का मतलब है मौत को दावत देना सादू की बात मान के भागने की कोशिश की तो शम्शान का रास्ता दिखा दूंगी दान धर्म करने वाला ये हाथ आज भी दया करेगा ये सोचना गलत होगा अश्त दिख बंधन को पार करके दिख पाल को दिछा दिखा कर सारे ग्रहों को ग्रहन करके दुश्मनों की बली लेके उनका नाश करने वाली नारी हूँ मैं रक्षसों का रक्त पीने वाली महाकाली तबयात्ते सब को जानकर जानबूश कर यहां खेल खेल रहे हो क्या मेरे इलाके में आके मेरी ही बेस्टी करोगे तुम लोग तुम लोगों की आते निकाल कर वीड़ा का धागा बना कर उससे संगीत सजाओंगी तुम लोगों को जिन्दा ही यम के दर्शन करवाओंगी मैं इस घर को खुद छोड़के जाओंगे तुम लोग या बताओ मुझे अपने प्राण दोगे तुम लोग तुम दो भी सुन लो तुम दो भी सुन लो बेटा विक्की तुम ऐसा करोगे ऐसा सोचा नहीं था तुम पर भरोसा किया था तुम भी इसकी तरह 420 हो यह सावित कर दिया तुमने मैं पैसे कहां से लाया था जानते हो दिन राट जी तोड मेहनत करके कमाया वह पैसा था तुम्हारी तरह बेवकूप बना कर नहीं कमाया था हम जैसे लोगों को क्यों फशाया तुमने पावर्ची यह लोग पैसा बनाने के लिए कुछ भी कर सकते हैं इन्हें तो बस पैसा बनाने से मतलब है मिने बाबा की तब्यत खराब है मैंने फिर भी इन्हें पैसा दिया इंसानियत नहीं तुम लोगों में यह लोग बस क्रिमिनल्स हैं जस्ट पर मनी यह रड़ी तुम लोगों को ऐसे ही नहीं छोड़ना चाहिए विनर्स बोलते हो विनर्स यह सब पहले क्यों नहीं बताया हमें जीतने के लिए हम लोग बहुत महनत करके यहां तकाये और दम्यंती के बारे में कुछ पताया नही हम लोग को बेवकू बनाते रहे हम से इतना इतना पैसा लिया तुम लोगों ने और हमारा पैसा लेकर तुम लोग भागने वाले थे क्या एक एक रुपिया कमाने के लिए हमें कितनी मैनत करनी पड़ती है पता है तुमें बखना समझ कर हलाल करने नहीं लोग चैनल का नाम मेरे घरवानों ने बहुत उमीद रखी है, और उन्होंने जो भी मचद की थी, सब तुम्हारे हाथ में दे दिया, तुम लोग ने क्या क्या, किसी पुराने जमाने के भूत बंगले में लाकर हम लोग को भसा दिया, तुम लोग को बहुत पैसे चाहिए ना, किसे के जान ले अपनी जबान को लगाम दे, हम लोग यह चुप चाप खड़े हैं, तो जिसके मुँ में जो आ रहा है, यह चुपो जा यार, नहीं तू चुप कर, हमने ऐसी भी क्या गलती करती यार, और क्या काता हो तुने, यह बंगला किसी पुराने जमाने का बंगला है, इस बंगले क माले की यह रहा, यही है, यह बंगला होते हुए भी, यह इंसान इतनी महनत क्यों कर रहा है, तुम में से कोई जानता है क्या, तुम ने कुछ गलत नहीं किया, जी हूँ या मरू, पर मैं तेरे साथ हूँ, चाहे कुछ भी हो जाए, तुमारी मा को बचाएंगे, तेरी मा की जिन्दिगी का सवाल है न, तीन दिन क्या, तीन जन्मों तक हम यह रहने के लिए, क्या बोलते हो, मैं तो इस घर में रहने के लिए रेडी हूँ, पर इस सिचोइशन का क्या करें, उसके लिए भी मैंने इंतिजाम किया है, अपरूप अधितियों का अंतर्य अर्थ जानने वाला, यह साफ हो गया है, कि उस आत्मा की लहर, अचानक आय हुए महमानों का सदकार करके उनका स्वागत कर रही है, प्रदोशकाल के इस शाम को सुदर्शन हवन के तैयारी करो, शिवरूपेशुरूपेण, महादैत्य महावले, घोरूरूप महारावे, नारायनी नमस्तु दे, या देवी मायारूपेण संसिता, नमस्तसे, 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 नमुनमा, आवा हयामी, आवा हयामी, आवा हयामी, दुष्ट शक्ती, आवा हयामी, चोर्दे, चोर्दे मुझे, तू मेरा कुछ नहीं बिगाड़ पाएगा व्यर्थ प्रयत्न कर रहा है चला जा कौन है तू इन्हें परिशान क्यों कर रही है यहां पर क्यों आई है यहां कौन किसके घर में आया है यह घर मेरा है यह मेरा स्थान है यह दमयंती का महल है दमयंती का महल है यह तू यहां क्य कर रही है तोला ठेक से समझा मुझे हो बोलती हूं मेरा नाम दमयनती है मेरा बहुत खोशाल परिवार था और मेरे पिताजी विचेंद्र वर्मा दान धर्म करके हमेशा लुगों की भलाई के लिए सोचते थे उनकी बातें वेद शास्त्री जैसी थी और ये मेरी मां सावेत् साथ नाम के लिए पिया काहई प्ति नाम की भीमारी फैल गया वह सारे गाव के लोगों में अंद उश्वास होने की वजह से सही समय पर अपना इलाज ना अपनी जान को खत्रे में डालते गए और उनमें से एक मेरी माँ भी थी यह सब देखकर मेरे पिता जी ने उसी दिन खोशना कर दी कि हमारे गाउं में मुफ्त में वैद चिकितसा मिलेगी हमारे गाउं में एक डॉक्टर को बुलवा कर मुफ्त इलाज का एक अस्पतार बनव देख भेरा तू गलती कर रहा है हमारे गाउं के भलाई के लिए हमारे मालिक गाउं में दान धरम करके सारे गाउं का उधार कर रहे समझा और तू और तेरा भाई मिलकर जहरिली दारू बनाकर गाहँवालों की जान से खेल रहा है ऐसा करना बंद कर दे भेरा देख भैरा मैं तुछ से कह रहा हूं यह सब यहीं पर रोग दे वरना तेरी घटिया हरकतों के लिए मालिक को बोलकर पंचायत बुलवाऊंगा और तुझे इस गाहों से निकलवाके रहूंगा जब दारू पीने वालों को कुछ नहीं पड़िये तो तुम लोगों को क्या है दस पंदरों लोगों की बीड़ बनाकर लाओगे तो मैं डर जाओंगा क्या यहीं सोचा था ना इस भेरा का नाम सुनकर घर में दुम दवा के छुप जाने वाले कुट्ते हो तुम सब लोग और अब तुम लोग मेरे खिलाफ पंचायत बिठाने की जुरुरत करोगे इतनी हिम्मत आ गई है तुम सब का सार मेरे पैरो तले होना चाहिए अगर किसी ने भी जिरासी चला की दिखाई और मेरे खिलाब जाने की कोशिश भी की तो जो इसका हान हुआ है वो इस तुम लोगा कभी होगा जब घर का दिया ही बुझ गया तो इस जोती का क्या काम अब इस भैरा का दिया जलाने के लिए तयार हो जातू चौड़ा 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 नमस्कार मेरे पिता जी ने आप लोगों के हैद के लिए ये धर्म हॉस्पिटल बनवाया है इसलिए अंधिविश्वास छोड़िये और अपनी जान को खत्रे में मटा लिए आप लोगों को कोई भी बिमारी हो यहाँ आपका मुफ्तिलाज होगा इसको आप लोगों के लिए बनाया गया है ये आप सब का है अपाजी दरबार में आप अकेली बैठकर क्या सोच रहे हैं? आओ बेटी, बैठो या कहिए ना अपाजी, क्यों बुलाया? तुम्हें डॉक्तर बनने में और कितने दिन लगेंगे बेटी? एक साल में हो जाएगा अपाजी, क्यों अपाजी? तुम्हें इन गावालों की सेवा करते वे देखना चाहता हूँ मरने से पहले ये मेरी दिल एक्षा है, बेटी ये लो, बेटी ये क्या है, अपाजी? ये मेरे जादात के कागस हैं, बेटी अरे, ये सब आप मुझे क्यों दे रहे हैं, अपाजी? देखो, बेटी, बेरी तबिया ठीक नहीं रहती है भगवान ना करे मुझे कुछ हो गया, तो मेरी जगा पे तुमें बेटना होगा और हमारे शासन पर विश्वास रखने वाले लोगों का हाथ कभी मत छोड़ना, बेटी हमेशा तुमें इन लोगों का मुफ तुमें इलाज करोगी और सही देख भाल करोगी मुझसे वादा करो अपपाजी, आपको कुछ नहीं होगा अपपाजी, यह आप कैसी बाते करते रहते हैं आपका दान धर में ही सदा आपकी रक्षा करेगा आइंदा ऐसी बाते कभी मत कीजेगा अपपाजी, मैं बरदाश नहीं कर पाऊंगी आपको मांगी आपको मांगी नहीं करेखव कर दोड़़ आपको मांगी गाने टीक है मालिक, मालिक एक बर बाहर आई है, मालिक, देखिए मेरी बेटी के सब क्या हो गया क्यों किर्पा, क्या हो गया? अब हम क्या कहें, बाओजी? शान्त हो जा वीकी, शान्त हो जा, तुछ तहर रख समपज़ आपको कहां जा रही है ये, पैसा भरा है क्या? क्या है कि एमर्जन्सी किस है, पैसे नहीं है, अब ही हमारे पास पैसा नहीं है, मालिक, कैसे भी करके मेरे बेटी को बचा लीजिए, मैं आपके बेर बढ़ती हूँ डोक्टर देखिए, मेरे बेटी को सापने काट लिया है, कुछ भी करके इसे बचा लीजिए, मालिक, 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 मेरे बेटी को सापने काट लिया है, कुछ भी करके उसे बचा लीजिए, मालिक, मेरे बेटी को बचा लीजिए, अभी मेरे पास पैसा नहीं है, मालिक, मा अब परोसागर के आई हूँ पैसा नहींव तो क्या हुआ तेरे पास खुबसूरती तो है ना मालिक आपने जितना बोला था उतना पैसा ले आया मेरी माँ को बचा लो दया करो मालिक मालिक तू समय पे पैसे नहीं लाया ना इसलिए तेरी माँ गुस्से में चली गई कहा चली गई मालिक मालिक ये कहिरे मालिक ये तो फैसे आपको दे दिये मालिक ये अन्या की अगर ज्यद्रबके तो जहां तेर एक भी भेज दूँ कर में मां आखें को लेजो कि दूआ हां जी डॉक्टर साब अंदर है लेकर जाओ बेठी लेकर जाओ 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 बेठी लेकर जाओ चला थोड़ा थोड़ा सा अंदर कैसे लोगए लख्वे बेठा लख्यु बेठा अरे पापी छोड़ दे जोड़ दे उसी ठोड़ दे रिपेटिक रोजेर्ग है मेरी पेटी को मार्दिया लग्चिमी पेटे अपपाजी नमस्कार पापी डॉक्टर को भगवान का दूसरा रूप कहते हैं दो लोगों के सामने ही लोग जोड़ते हैं जीवन देने वाले भगवान के सामने और उसी जीवन को बचाने वाले डॉक्टर के सामने उन्हीं इंसानों के साथ तुम जैसे लोग धोखा करते है और डॉक्ट्रों के नाम को कलंग कित करते रहे, पापे. जी जाजी, वो… दोश्ट, मुझे जीजू कहे कर मत बुला, यह तुने किस तरह का काम कर दिया? इन गाँवालों का मेरे ओपर जिस तरह का विश्वास था, तुने उसे मिट्टी में मिला दिया. इनी गावालों के सामने अगर मैंने तेरी इज्जत उतार कर तुझे जेल नहीं बेजाना तो मेरा नाम भी विजेंद्र वर्मा नहीं मुझे माफ कर दीजी आगे से इसी गलती कर भी नहीं होगी माफ कर दीजी अब देख मैं तेरा क्या हाल करता हूं अपा जी मैं तो फस गया, इसमें मेरी क्या गलती है भेरा जी और आप पे भरोसा गर के मैंने असब किया था सर, सर कुस तो करो न सब, सर कुस तो करो, सर कुस तो करो न सर संभालो अपने आपको सुनो भेरा, ऐसे वक्त पर ऐसी बात बोल रहा हूं, इसका बुरा मत मानना इस घर का आप कोई रखवाला नहीं है वैसे भी तो, तुम इस लिड़की के सगे मामा हो इस से शादी करके, घर बसाकर, इस घर की सारी जिम्मेदारी तुझे ही समालनी होगी यह बिचारी अपने माबाप को खोकर अकेली हो गई है और ऐसे समय पर आप लोग तो, आप लोग तो कुछ और ही बोली जा रहे हैं सुनो, यह मेरे घर का मामला है तुम लोग अपने काम से काम रखो आप लोग जा सकते हैं सब लोग को बेजो यहां से मामा, इतने अच्छे से समझने के लिए थैंक्स मामा अब आपको बड़ा बन के हम दोनों की शादी करवानी होगी क्या मैं प्लीज जीजू शादी बहुत ही धूम धाम से होगी बेटी सुभा से कुछ नहीं खाया तुने थोड़ा सा खाना खाले बेटी क्यूं खाना खाऊं दादी मा भी बिमार थी और मैं उसे बचा नहीं बाई मा तो रही नहीं और अपा जी भी मुझे छोड़के चले गए मुझे भूख नहीं है दादी आप चाहिए ऐसा मत कहो बेटी तुझे खाना ही होगा तब ही तो ताकत आएगी और ताकत आने के बाद उस राक्षस को मार पाएगी तू यह आप क्या दह रही है गंगमा बेटा मासून लोगों की जिंदगी के साथ खिलवार करता है अंकार में डूबे तेरे जैसे शेतान को डर से थर थर कापना चाहिए अब देख मैं तेरी क्या दुर्गती करती हूँ आज मैं तुझे ऐसी सजा दूँगी कि तेरे जैसे दुष्ट की नस नस काप उठेगी लड़कियों की इज़त मान और सम्मान से खेलने वाले औरत का दर्द क्या होता है आज तुझे मालूम पड़ेगा लड़कियों को त यह दमयांती की तुझे दी गई सजा है झाले प्रद की तुझे खेलने वाले और सम्मान से दुझे है पिटा पापा के साथ खेलू मैं दूद लेकर आती हूं ठीक है केच को अंदर कैसे आरह हो अच्छा सुनिए दू थोड़ा गरम है कौन हो तुम लोग मैं तुम से बात कर रही हूं कि यहां कि वाया है तेरी दुश्मनी मुझ से है समझे छोड़ दे उन दोनों को छोड़ दूँगा मेरी मा अब यह छोड़ दूँगा जितना तु तु सोच रही है उतना घटिया नहीं है तेरा मामा ते अंती इतने दिन से तेरा मामा जेल में सड़ रहा था तुझे एक बार भी मुझे देखने का मन ही कर रहा था बेटी कोई बात ने बेटी तू खुश रहेगी तो मैं भी खुश रहूंगा तुझे देखने की बहुत इच्छा थी इसलिए में तुस्से खुद मिलने चलाया कि तेरे बारे में बहुत कुछ सुना है पूरे गाहों में दान धरम करती रहती हो और उन लोगों का अच्छा बुरा तुम ही देखती रहती हो ना सुनकर बहुत अच्छा लगता मेरी भी एक छोटी सी मांग है अगर तुम मान लो तो मैं अपने रास्ते चुप चाप चला किया यह सारी जायदाद मैं तेरे नाम कर दूं यह असंभव है यह अस्पतार अप्पाजी का सपना था और यह तेरा कभी नहीं हो सकता कि इस भेरा के लिए कुछ भी असंभव नहीं है कि तेरे मरेवे बाब का सपना ज़रूरी है या कि तेरे इस जिंदा पती नहीं कुछ मत करो तुम्हें जायदा भी चाहिए नहीं दमयंती चाहे कुछ भी हो जाये तुम कोई गलत कदम मत उठाना मुझे मेरी कोई परवा नहीं है अपने बाबा का सबना मत तूटने देना वा रहे त्याग की मूर्तियों जब तू ही मरने के लिए तयार है तो मैं क्य कर देने देने में हाँ कुछ गए ऐसा मारा की बच्ची का zit सब्सक्राइव है देखो देंरा बाइव हि मुझे लगता है अंघ़िशे केस है इसे तो एडिमि डर्च करना पड़ेगा साइन करो बेटा तुम्हारी बेटी का खोन बहता जा रहा है देखो बेटा देखो यहार। हम राले की वेटा फिल्डिक के पिल bereits आड़े घ्रषाय हें। दियु छॉ Suff curl दूसर दुन हो भुष दूसर बेच्चा! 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 त्यों कि आई सकने त्यों त्यों अँ पीले अब जितना पीना है पीले जितना पीना है पीले इस देवापूर महल का, मैं ही राजा हूँ हुआ हुआ धुआ हुआ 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 आप कोई समस्या तो नहीं होगी ना? जैसा तुने सोचा है वो बैसे नहीं मरी है जीवित रहते ही तुने उसकी जिन्दकी को समाधी बना दिया तेरी समाधी बनाने के लिए वो 24 गंटे में वापस आएगी और तुझसे बदला लेगी मरने से पहले उसने यही प्रतिज्या ली है तड़प तड़प के मरी है वो प्रेत आत्मा बन के घूम रही है एक और बात उसके साथ साथ उसकी बेटी भी प्रेत आत्मा बन चुकी है तू मट डरना इसलिए मैंने इसे और इस महल को चारों तरफ से हमेशा के लिए बान दिया है मेरे इस बंधन को तोड़कर इस महल से किसी भी आत्मा का पाहर चौना समभब नहीं है मेरे एक बात ध्यान से सुन ले जितने दिन तक तो इस घर इस महल से दूर रहेगा उतने दिनों तक सिंदा रहेगा ये लो ये शक्ती तेरे साथ रहेगी तो उस दुष्ट शक्ती का तेरे आसपास भी आना मुम्किन नहीं है सुन्दर से खिल खिलाते परिवार को भर बात कर दिया इस चायदाद के लिए मेरे परिवार को मार के उसने मेरा ये हाल बना दिया तेरी कहानी सुनकर सारी आत्माओं को बांधने वाला मेरा दिल भी पिखल गया तेरे साथ बहुत अन्याय हुआ है और इन सब का कारण वो ही है बेचारे इन लोगों ने क्या किया तू यहां से चली जाओ नहीं जाओंगी नहीं जा सकती जाने का नाम भी नहीं लूँगी जब तक उसका सर्वनाश नहीं करूंगी मेरी आत्मा को मुक्ति नहीं मिलेगी अगर चाहते हो मैं यहां से जाओं तो पहले उसे यहां लेकर आओ उसकी बली लूगी मैं यह असंभव है तो मेरा यहां से जना भी असंभव है अगर इस समस्या से बचना चाहते हो तो वो बहरा कहा है ये पता लगाओ उसे किसी भी तरह यहां लेकर के आओ उसके आने के बाद दम्यंती सब कुछ संभाद लेगी मामा झेलर है ना उन्हें पक्का पता होगा हलो मामा मैं पूरी रासे पिटा गिरी आपके जेल में कौई भहरा आंगो के दी है क्या हाँ ठीकर मामा क्या हुआ वो चहरे है कि उसे इंडी पेंडेंडेंस डेक देन रिलीस कर दिया था उन्होंने उस चाय वाले दादा-जी को फोन करतो जायद वो उसके बारे में कुछ जानते होंगे करेक्ट हैलो हलो बहरों के बारे में आपको जानते हैं बनलो पना पाव बाल दियुड़ बनलो पना पां वाल एकला यहाओ बाइया कुछ लोग दिवापुरा से आये हैं वहां के बंगले के बारे में आप से बात करना चाहते हैं कौन हो तुम लोग और क्या चाहिए तुम्हें वो देवापुरा के उस पुराने बंगले के असली मालिक आप है पता चला जिसने आपसे वो बंगला लिया था वो अब जिन्दा नहीं है अगर आप बुरा ना माने तो उस बंगले के बारे में आपसे एक ओके मिलता तो एक डील के बारे में आपसे बात करनी है कैसे डील अरे वो देवापुरा महल को खरीदने के लिए दो-दो लोग तैयार हैं अगर आप मान जाए तो आप ही उस महल के ओनर हो ये दिखाकर दील फिनिश करके आने वाले पैसो का 50-50 बाट लेने का आईडिया है हम अपिए इसमेल के ओनर है आपको जरा सा भी सेंस नहीं है क्या ऐसी यह जाता है कोई मुझे क्या श्रीरामपुरा का दलाल समझ रखा है क्या तो तुम खरिदना चाहते हो पोट सूट सूट के इसलिया तो यह दिख रहा है मालिक तो यह दिख रहा है बेर आई आए घर देखी दाया पेर को आगे रखू या बाया पेर को आगे रखू शुबकार है ने दाया पेर रखे आगे आए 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 अरे अंकल मैं अपना दाया पेर आगे रखू ये कोई मंदिर है क्या ये मेरे दुश्मन का इस्थान है समझ में आया सर, यह घर आपका है, आप तायां पे रख रहा हो या बायां पे रख रहा हो साबू तुम लोगों को मैं अच्छी तरह चांदता हूँ ने, ने, मैं मैं सब बताता हूँ अच्छी तुम मेरी मौत को देख कर खुशी मनाना चाहती है ना, देख मैं तेरे सामने ख़़ा हूँ आप तुझे जिन्दा ही दफना दिया था तो मैं तुझे क्यूं डरूँ अब तुझे फिर से मारने में मुझे ज़्यादा वक्त नहीं लगेगा, आना आज देखता हूँ तेरी आत्मा में ज़्यादा दम है या फिर मुझे में आना अगर तु नहीं आई तो इन सभी की बली चड़हा दूँगा मैं अगर दमयंती तेरे इस खेल से डरने वाला नाहीं हूँ मैं मा दमयंती है आजो मा बचाओ मा तुम्हारा कातल बहरा आ गया बाहरा आओ मा बाहरा ओ कर आए तो इसान मुझे माफ और दो मुजे माफ करते हैं दुखो मुझे मुझे कुछ मत करना मुझे कुछ मत करना चड़ु आमुझे चोड़नो मुझे! एई द्यम्यंती! बदला लेना है तुझे! बदला लेना है ना? तो लेले ना बदला मुझे छूबी नहीं पारी है न तुझ जब तक यह मंत्रशक्ती मेरे कले में है तुमेरा कुछ नहीं बिगार सकती कुछ भी नहीं रतक्षा गोरम गोरम अकालम रित्यू हरनम आपाशनम फट्स्वाहा तुझे असानी से नहीं छोड़ूंगी जब तक तेरा खूण नहीं पियूंगी तुझे दड़पात और पाके नहीं मारूंगी मेरी आत्मा को शांती नहीं मिलेगी मेरा सामना करने वाले को मैं कभी छोड़ता नहीं और तू तो मेरे सामने खड़ी है तो मैं तुझे छोड़ दूगा क्या चाहे तू कितने भी बंदन रख ले तेरी पली लिये बिना मुझे मुक्ति नहीं मिलेगी तमयंती तेरा नाश करने के लिए हिमाले पर तब करके आया हूँ अन आहार छोड़कर सिर्फ हवा पर जिया हूँ मैं कठोर तपस्या करके सिध्धी प्राप्त की हट साधना से शूद्र क्रूर भयंकर शक्तियों को इन हाथों में हासिल करने वाला रखता चाहूं मैं आत्माए मेरे सामने आने से भी घबराती है ए दमयंती तेरा नाश होकर रहेगा ए भैरा इस दमयंती का तमन करने की तयारी कर ले और मैं मंत्र पड़ू तो आस-पास कोई नहीं रहना चाहिए यह महाकाली महाप्रलय ला सकती है इस जुआला मुखी को शांत करना बहुत मुश्किल काम है मेरी तंत्र सिथी होने तक मंत्र चारण में रुकावट नहीं आनी चाहिए समझ ले आप निश्चिंतों को तमयंती का अंत कीजिए बाकी का मैं देख लूंगा इन यहीकठ्ठारके बांद्व एये फर्ट खॉब भरण भरण प्लीज चोड़शोद्व छोड़ा भरण प्लीज अँआ प्लीidän हमें छोड़दो उता荡 मुझे जोड़। फिल्यों मुझे हाइ! चोर… चोर दोसको! मेरी बची को मुच्ज़ दोर मत गार! मेरे मंत्रो चारण में कोई रुकावंट नहीं आनी जाहिए ये महाकाली प्रलैल आ सकती है होम होम इम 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 इस महाकारी महाचंडी के अफ़तार को समाथ करने के लिए साक्षात महाशिफ को मेरे शरर में आके मेरे पैरों के नीचे आना होगा त्रिमूर्थी के साथ बच्चों वाला खेल खेला है मैंने नराकी नराकी पुरुष यक्ष गंधर्व सकल जलाचर अनुरेणु खश्ट को दसो दिशाओं में हासल करने वाली मैं ऐसी महाशक्ती के सामने एक दुष्ट तान से कहां ठिक पाएगा ये फेराव प्यूर्थ प्यूर्थ हुँ हुँ मुण लिं Learn झाल हुआ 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 हु पहे लोग एफ और रख साइब लेऋ एह खरे लेक लेढ security लेक भाए खरेख भाए झाट्वा・ लेक लोगा वजय रेका विल्ण साइब ़ेका कलद लेका दिल्ण साइब ले-क फिल्ण based रह उब बंप लेका मला साइब लेका करिसार डरिसार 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 डर?", बुम रधा त, करिसार डरिसार YOUR र ओर डर सकतuscते । वह एंचा जो! मस réponse भोगी! लोग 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 लेसारी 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 दम्यांती, मैं तुम्हारा मामा आओ दम्यांती, मामा मुझे छोड़ दो तेरे किये गए उपकार का सदकार किये बना कैसे छोड़ दो भैरा दिरेसा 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 दिरेस कहा था ना मैने तुमसे यह भूत-बूत नाम का कुछ नहीं होता सब लोगों का अंध विश्वास है समझ में आ गया ना यह सर सब्सक्राइब करें तक रेजिस्ट्रेशन का काम पूरा करके तुम्हें डॉक्यमेंट्स हैंड वर कर दूँगा ओके ना ओके सब्सक्राइब चल यार चलो चले अपना काम हो गया अग्वान का लाग्वान का शुक्राइब करें अग्ले साल असली रियालिटी शो होगा तो बताना हम आएंगे काली सब्सक्राइब है सुनो सब अपना नंबर मुझे दे देना आखास का लड़कियों तुम लोग मैं यहाई कि पर दूब है